45 मर्दों के बीच अकेली महिला, पती के गुजरने के बाद छोरा शर्म और लाच का चोला, संघर्ज की ऐसी कहानी जिससे सुनकर खिसक जाएगी आपके पैरो तले की जमीन, तीन बच्चों को संभालती, सास का भी उठाती खर्च, अकेली महिला के जज़बे को देख हो जाएंगे आप हैरान? अगर आप किसी नारी शक्ती का जीता जाकता उदाहरन देखना चाहते हैं, तो मद्यपरदेश आईए, यहां आपको रज्जिक के कटनी रेलवे स्टेशन पर एक महिला मिलेगी, एक ऐसे महिला जो अकेली दिन रात 45 मर्दों के बीच रहती है और इसी से वह अपने और अपने बच्चों का भारन पोशन करती है, वैसे तो हमें से ज़ादा तर लोग पूर्शो को ही ऐसा कारे करते देखते हैं, लेकिन मद्यपरदेश के जवलपूर जिले में कटनी रेलवे स्टेशन पर एक महिला भी ये काम कर रही है, 45 मर्दों के बीच रहने वाली इस अकेली महिला का नाम संध्या मारावी है, संध्या को कुछ समझ नहीं आ रहा था, कैसे वो अपना घर चलाएगी, एक बूढ़ी सास और तीन बच्चों की देखरे कैसे होगी? इनी तकलीफों की बोज तले संध्या दबी जा रही थी, पती के जाने के बाद संध्या के सामने रोजी रोटी की मुश्किल खड़ी हुई, लेकिन संध्या ने तकलीफों से हाड नहीं मानी, बलकि कूली की नौक्री शुरू कर दी, इस नौक्री की कारण ही वह तीन बच्चों और बुढ़ी सास की देखरे कर पा रही है, तकलीफों का पहार सर पर आने के बाद जब उन्हें नौक्री की जरूतान पड़ी, तो किसी ने कहा कि कटनी स्टेशन पर कूली की जगा खाली है, उन्हें तुरंट काम के लिए हाँ बोल दिया, उन्हें वहाँ जॉब लग गई, पैतालिस मर्दों के बीच इकलोती औरत द्रड संकल्पता और पूरी मेहनत के साथ अपना कारे करती है, जबलपुर की रहने वाली संध्या हर दिन 90 किलोमीटर की दूरी तैकर कटनी अपने काम के लिए आती है, आज संध्या समाज के लिए प्रेड़ना श्रोत है, एक समय पैसे न होने की वज़त से खाने की भी दिक्कत होने लगी थी, उससे बच्चों को इस हाल में देखा नहीं जा रहा था, इसलिए उन्होंने कूली बनने का फैसला किया, कटनी स्टेशन पर लगभग पैतालिस कूली है, लेकिन संध्या अकेली महिला कूली है, जो अपने कंदों पर भारी भड़कम वज़न उठाती है, रॉल इन्फिल्ड एक बार फिर आपके शहर में आ गया धूम मचाने, क्लासिक 350 के क्लासिक मॉडल के दिवाने तो बहुत हैं, लेकिन रेट्रो लुक के दिवानों के लिए रॉल इन्फिल्ड लेकर आया है हंटर, जिसकी शांदार लुक के जानदार परफॉमेक्स और तेज तरार चाल किसी को भी आकरशित करेगी, तेओ हारों के इस मौसम में आपने रॉय इन्फिल्ड श्चोरूं भतडिहा गोटा में जरूर आएं, और अधिक जानकारी के लिए दिए गया नंबर पर संपर्क करें